Hello everyone, welcome back with the new blog. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो देखो मुझे डार्क सर्कल हो गया क्योंकि कई दिन से ना मैं सोई नहीं हूँ। तो ना अभी देखो अलग से ही मुझे डार्क सर्कल दिखाई देने लगे। तो आज हम क्या बनाने वाले हैं? आज हम बनाएँगे छोले, जो कि आप छोला पूड़ी से भी खा सकते हैं और छोले भटूरे भी खा सकते हैं, छोले रोटी भी खा सकते हैं। तो हम एकदम ग्रेवीदार बिल्कुल छोले बनाएँगे। तो चलिए मैं बनाती हूँ छोले की सब्ज़ी, वो भी एकदम तड़केदार। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं किचन में और बनाते हैं छोले की सब्ज़ी। बाय बाय। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें तेज पत्ता डालना है इसमें। उसके बाद हम इसमें खड़ा जो भी गरम मसाले होते हैं वो डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें ऑनियन की ग्रेवी डाल देंगे। तो हम इसमें एकदम से मसाला नहीं डालेंगे, हम इसमें दही में मसाले को ऐड करके उसके बाद डालेंगे। तो हरी हल्दी, धनिया, मिर्ची, गरम मसाला, थोड़ा सा सब्जी मसाला, थोड़ी सी कश्मीरी मिर्ची मैंने ऐड की। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और हम उसकी जो ग्रेवी है हमारी ऑनियन की, उसमें हम इसको ऐड कर देंगे। ऑनियन हमारा तब तक पकना चाहिए जब तक एकदम से थोड़ा सा रेड सा ना हो जाए, क्योंकि कच्चापन की थोड़ी स्मेल आती है। तो मैं ऑनियन को बहुत अच्छे से पहले पका लेती हूँ, उसके बाद ही हम इसमें मसाला ऐड करते हैं। तो मैंने मसाले को अच्छे से ऐड कर दिया। मसाला ऑनियन में बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसके बाद हम इसमें टोमेटो डाल देंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग डालना, मैंने दो ही टोमेटो यूज़ किया है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने सब्जी मसाला और थोड़ा सा ही छोले मसाला ऐड किया। हरी मिर्ची मैंने बाद में डाली है क्योंकि हरी मिर्ची ना वो एकदम से भुजी भुजी हो जाती है, तो इस वजह से मैंने थोड़ी बाद में डाली है। और उसके बाद हल्का सा गरम मसाला ऐड किया है। और आप एक देख ही सकते हैं कितनी प्यारी सी ग्रेवी बनी है। और जब ग्रेवी होती है ना, चाहे वो छोले की ग्रेवी हो या फिर वो पनीर की ग्रेवी हो, उसका एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद जब आपकी ग्रेवी फुल तरीके से पक जाए, उसके बाद आप इसको छोले इसमें ऐड कर दीजिए और छोले को आप पंद्रह मतलब दस मिनट तक पकने दें। उसके बाद छोले हमारे बनके बिल्कुल तैयार है।